हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। फिजिक्स की क्लास है यानी जी के जी एस, जो कि दोस्तों फिजिक्स है। यूपी पुलिस या UPSI रेडियो ऑपरेटर कोई भी एग्जाम हो जिसमें फिजिक्स पूछी जाती है उसके लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मानव नेत्र के निम्नलिखित में से किस भाग पर चित्र बनता है? बताएं दोस्तों कौन से भाग पर बनता है, जल्दी से बताइएगा। चलिए दोस्तों बताते हैं। तो दोस्तों यह रेटिना पर बनता है, ऑप्शन नंबर ए ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस नियम में कहा गया है कि सभी गैसों के समान आयतन में दाब व ताप की समान अवस्था, इसके अंतर्गत अणुओं की संख्या समान होती है? बताएं दोस्तों कौन से नियम में कहा गया है? दोस्तों यह फैराडे का तीसरा, फैराडे का नियम है। कौन सा दोस्तों? फैराडे का नियम, ऑप्शन नंबर सी ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुरक्षा घटक है जो परिपथ से होकर प्रवाहित होने वाली धारा की मात्रा को सीमित करता है और विविधता को विविधता की एक निश्चित मात्रा निर्धारित करता है? बताएं दोस्तों कौन करता है? चलिए बताते हैं दोस्तों। तो दोस्तों यह होता है अर्थिंग तार, ऑप्शन नंबर ए ए ठीक है, अर्थिंग तार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंडला किस आधार की राशि है? बताएं दोस्तों कैंडला किस आधार की राशि है, जल्दी से बताइएगा। दोस्तों इसकी एसआई इकाई क्या है कैंडला की? चलिए बताते हैं दोस्तों। यह ज्योति तीव्रता का मात्रक होता है, ऑप्शन नंबर सी ठीक है, ऑप्शन नंबर सी ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण सूर्य में सूर्योदय से लगभग डैश मिनट पहले दिखाई देता है। बताइए दोस्तों कितने मिनट पहले दिखाई देता है? दोस्तों दो मिनट पहले, ऑप्शन नंबर सी ठीक है, दो मिनट पहले। हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, क्लास को स्किप मत करना। देखते हैं कौन सा तत्व ठोस अवस्था वाले उपकरणों के लिए अर्धचालक में मादन कारक के रूप में प्रयोग किया जाता है? बताएं दोस्तों कौन सा तत्व है? चलिए बताते हैं। तो दोस्तों यह आर्सेनिक है, आर्सेनिक, ऑप्शन नंबर बी ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मायोपिया या निकट दृष्टि दोष नामक नेत्र रोग, इसके उपचार के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? बताएं दोस्तों कौन से लेंस का प्रयोग करते हैं? चलिए बताते हैं दोस्तों, यह अवतल लेंस होता है, ऑप्शन नंबर बी ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र की ओर किसी वस्तु को आकर्षित किए जाने के बजाय इसे प्रतिकर्षित किए जाने की परिघटना को क्या कहा जाता है? बताएं दोस्तों क्या कहा जाता है?
दोस्तों इसे बोलते हैं माइस्नर, माइस्नर प्रभाव। ऑप्शन नंबर बी ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु ऊष्मा गति के सिद्धांत पर कार्य करती है? बताएं साथियों, कौन सी वस्तु है? दोस्तों यह है स्टीम आयनर। क्या? Steam iron. Option number D ठीक है, स्टीम आयनर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चलिए देखते हैं। निम्नलिखित में से किसका पूर्ण अपवर्तनांक एक के निकटतम होता है? बताएं दोस्तों, किसका होता है? दोस्तों यह एयर यानी वायु का होता है। ऑप्शन नंबर सी ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विशिष्टता सापेक्ष सिद्धांत के अनुसार क्या सापेक्षिक नहीं है? बताएं दोस्तों, कौन सा है जो इसके सापेक्ष नहीं है विशिष्ट सापेक्षता के सिद्धांत के अनुसार? चलिए बताते हैं। तो दोस्तों यह है प्रकाश का वेग, ये नहीं है। ऑप्शन नंबर बी ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चलिए देखते हैं। प्रतिबल की एसआई इकाई कौन सी है? बताएं दोस्तों, प्रतिबल की एसआई इकाई कौन सी है? दोस्तों यह पास्कल है। ऑप्शन नंबर ए ठीक है, पास्कल। अगला क्वेश्चन है, जिस गति से किसी ग्रह या चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल से मुक्त होने और कक्षा में प्रवेश करने के लिए किसी वस्तु को यात्रा करनी चाहिए उसे गति कहा जाता है। बताएं दोस्तों, कौन से वेग को कहा जाता है? चलिए दोस्तों बताते हैं। तो दोस्तों वह कौन सा है? पलायन वेग, इसको ही कहा जाता है पलायन वेग। ऑप्शन नंबर ए ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सी सौ इसमें किस तरल मशीन उपयोग किया जाता है? बताएं दोस्तों, सी सौ इसमें किस सरल मशीन का उपयोग किया जाता है? बताएं साथियों, कौन सी सरल मशीन है? चलिए दोस्तों बताते हैं। दोस्तों यह कौन सी है? उत्तोलक। ऑप्शन नंबर ए ठीक है, उत्तोलक। अगला क्वेश्चन है, जब कोई पिंड दूसरे पिंड की सतह जब कोई पिंड दूसरे पिंड की सतह पर लुढ़कता है तो उसकी गति का प्रतिरोध डैश कहलाता है। बताएं साथियों, क्या कहलाता है? दोस्तों वह द्रवण घर्षण। ऑप्शन नंबर बी ठीक है। अगला क्वेश्चन है, द्रव घर्षण कहलाता है, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी द्रव घर्षण। समतल दर्पण में बनने वाला प्रतिबिंब होता है, बताएं दोस्तों कौन होता है?
चलिए दोस्तों बताते हैं। समतल दर्पण में बनने वाला प्रतिबिंब होता है दोस्तों, यानी पार्श्व रूप से उल्टा। ऑप्शन नंबर सी ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका मात्रक है? बताएं दोस्तों, निम्नलिखित में से पारसेक किसका मात्रक है? चलिए दोस्तों बताते हैं, पारसेक किसका मात्रक होता है। चलिए बताते हैं दोस्तों, पारसेक होता है लंबाई का। ऑप्शन नंबर ए ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताप का एसआई मात्रक क्या होता है? बताएं दोस्तों। दोस्तों ताप का एसआई मात्रक होता है केल्विन। ऑप्शन नंबर केल्विन ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ऑप्टिकल फाइबर के काम करने के पीछे के वैज्ञानिक सिद्धांत का नाम बताइए। बताएं दोस्तों, ऑप्टिकल फाइबर के पीछे का। चलिए दोस्तों बताते हैं ये इसके सिद्धांत का क्या नाम है। तो दोस्तों यह है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ऑप्शन नंबर सी ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं, विद्युत वाहक विद्युत वाहक बल को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? बताएं दोस्तों, कौन से उपकरण का उपयोग करते हैं? तो दोस्तों यह पोटेशियोमीटर का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर सी ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चलिए देखते हैं। एक बार सभी साथी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों और क्लास को लाइक भी कीजिए। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने सापेक्षता का सिद्धांत विकसित किया? बताएं दोस्तों, किसने किया था? तो दोस्तों यह अल्बर्ट आइंस्टीन ने किया है। ऑप्शन नंबर डी ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा की एसआई इकाई है? बताएं दोस्तों कौन है? तो दोस्तों यह जूल है। ऑप्शन नंबर बी ठीक है। डैश वातावरण की सापेक्षिक आर्द्रता मापने के लिए एक उपकरण है। बताएं साथियों कौन सा उपकरण है वह? तो यह हाइग्रोमीटर है। ऑप्शन नंबर ए ठीक है, हाइग्रोमीटर। ऑप्शन नंबर ए ठीक है, हाइग्रोमीटर। अगला क्वेश्चन है, फोटोवोल्टिक इस सेल में किस प्रकार की ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है? बताएं दोस्तों, फोटोवोल्टिक सेल में किस प्रकार की ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है? बताएं साथियों। तो दोस्तों ये प्रकाश है। कौन सी? प्रकाश। ऑप्शन नंबर वी ठीक है, प्रकाश। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक रूम हीटर के कॉइल को क्या कहा जाता है? बताएं दोस्तों, इस कॉइल को क्या कहते हैं?
चलिए बताते हैं दोस्तों, इसे बोलते हैं एलिमेंट। ऑप्शन नंबर सी ठीक है, एलिमेंट, ठीक है ना, option number C. Next question है, चलिए देखते हैं। गिटार के तार में किस प्रकार की तरंग उत्पन्न होती है? गिटार के तार में किस प्रकार की तरंग उत्पन्न होती है, बताएं दोस्तों। चलिए बताते हैं। तो दोस्तों यह है अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ, ऑप्शन नंबर वी ठीक है, अनुप्रस्थ, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, पारदर्शी वस्तुएं वे वस्तुएं हैं जिनके माध्यम से हम डैश, बताएं साथियों क्या कर सकते हैं, जल्दी से बताइएगा। यही दोस्तों स्पष्टता देख सकते हैं, पारदर्शी से हम स्पष्ट देख सकते हैं, यानी जिन्हें देख, देखा जा सकता। ऑप्शन नंबर वी ठीक है। चलिए पूरा क्वेश्चन पढ़ देते हैं। पारदर्शी वस्तुएं वे वस्तुएं हैं जिनके माध्यम से हम स्पष्ट देख सकता है, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर वी ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जब किसी गतिमान पिंड की गति दोगुनी हो जाती है तो इसकी गतिज ऊर्जा में क्या परिवर्तन होता है? बताएं दोस्तों क्या परिवर्तन होता है? तो दोस्तों यह है चौगुनी हो जाती है फिर, ऑप्शन नंबर वी ठीक है, ऑप्शन नंबर वी चौगुनी हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी अधिकतम विशिष्ट ऊष्मा क्षमता है? बताएं दोस्तों अधिकतम विशिष्ट ऊष्मा क्षमता किसकी है? तो दोस्तों यह किसकी है, यानी पानी की होती है, ऑप्शन नंबर ए ठीक है। तो एक बार जल्दी से सभी साथी चैनल का सब्सक्राइब करेंगे दोस्तों चैनल को, और क्लास को लाइक भी करेंगे। कमेंट करके जरूर बताना है क्लास कैसी लगी। तो दोस्तों कमेंट जरूर कर दिया करो, छोटा सा कमेंट करना होता है, कर दिया करो। अगला क्वेश्चन है, तापमान को एक विशेष डिग्री तक नियंत्रित करने के लिए प्रयुक्त उपकरण को क्या कहा जाता है? बताएं दोस्तों इसको क्या कहा जाता है। चलिए बताते हैं दोस्तों, तो इसको बोलते हैं थर्मोस्टेट, ऑप्शन नंबर ए ठीक है, थर्मोस्टेट। तो दोस्तों क्लास कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना है। एक बार सभी साथी चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों स्कोर कितना रहा ये ज़रूर बताना है, तीस में से स्कोर कितना रहा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद साथियों।